साथियों सूप्रवाद मैं डॉक्टर सूरेश पांडे और साइक्लिंग के साथ सकारात्मु चर्चा में आज कुछ लंबे समय के बाद आपके समक्स साथियों इनवेस्ट्मेंट सब्द का अर्थ अधि यृव्टत पानेंशियल इनवेस्यमेंट से लगाते हैं लेकिन यदि हम अपने जीवन में छोटे-छोटे सुधारों के मादियम से छोटे-छोटे सकारात्मक उपाईयों के मादियम से यदि जीवन में invest करते चलें तो हमारा जीवन और सुख में प्रफूलित और परपजफूल हो सकता है आईए हम invest सब्द से 6 सकारात्मक सुत्रों को जानते हैं जो जीवन में सफल होने और खुशनुमा जीवन के लिए बहुत जरूरी है पहला सब्द है I, I means invest your time for your family, invest your time for your friends and invest your time for the things you are passionate about अपना समय family members, friends और उन सभी चीजों के लिए invest करना सीखे हैं जिसके बारे में आप passionate हैं जिसके बारे में आप अपने आपको योगी समझते हैं दूसरा अक्सर है N, N means say no to negative people and no self-critical talk or no negative talk about yourself साथियों हमें से कई वक्ती प्रतिवा साली हैं लेकिन negative लोगों से घिरे हुए हैं और अपने बारे में self-critical negative talk करते हैं हमें इस बिमारी को पहचानना होगा और तुरंत उपाय से immediate action लेते हुए negative लोगों से अपनी दूरी बनानी होगी तीसरा अक्सर है V, V means visualize your passion, visualize your qualities and visualize your last journey साथियों गात्री को सोने से पहले जब आप सोने जाते हैं दस मिनट निकालें अपने बारे में वो सब चीजे सोचें जो आपको जीवन में करना चाते हैं जिसा इंसान आप बनना चाते हैं और सोने से पहले अपने subconscious brain को अचेतन मस्तिक्स को वो सब चीजें लाने के लिए कल्पना करते हैं सोएं एक strong message देते हैं सोएं और आपका अचेतन मस्तिक्स उन सब कारियों को करने में जूट जाएगा जिसकी कल्पना आपने की है और धीरे धीरे आप ऐसे इंसान बनते चले जाएंगे किसी विचारक ने कहा है फेक इट तिल यू मेक इट यानि की वो सब करते रहने की कल्पना करते चलें फेक करते चलें जब तक कि आप उसमें सफलने हो जाएं इंवेस्ट का अगला अक्सर है E E means engage yourself in happiness, engage yourself in healthy lifestyle, engage yourself in spreading happiness, engage yourself in motivating others दूसरों को हमेशा प्रिरित करते चलें और एक स्वस्थ जीवन जीने के लिए healthy भोचे पदार्तों का सेवन करते चलें exercise को जीवन का अभिन अंग बनाते चलें और साथ में खुशियां बाटते चलें invest सबत का अगला अक्सर है S S means surround yourself with the positive people and surround yourself with the people who are helping you to achieve the goal of your life अपनी company को सोच समझ के बनाएं अपने मित्रों का अपने परिचितों का वो मंडल तयार करें जो की आपके जीवन में आपकी साहता करते हैं और आपको हमेशा प्रिरित करते हैं आपको motivate करते हैं उन लोग ही company अपने चारों रखें invest सद का आखरी अक्सर है T T means take your time to learn new skills, take your time to learn new language, take your time to learn about the new thing which you are passionate about साथियों जीवन एक भहुती सीमित समय का वक्त जो इस्वन ने हमें इस धरती पर सभी के साथ spend करने के लिए भीजा है जीवन एक पानी का बुलबुला है और इस जीवन में हमें सफल होने के लिए समय निकालना बहुत जरूरी है take your time to think the goal of your life, take your time to do deep thinking, to find passion about your life साथियों information technology के overload के इस यूग में समय निकालें अपने बारे में सोचने का, समय निकालें अपनी passion को पहचानने का और समय निकालें अपनों के बीच खुशियां बातने का thank you very much, kindly follow these three, these six pearls of wisdom and spread the positive message and invest, invest and invest to make your life more meaningful and purposeful thank you once again, Dr. Suresh Pandekota you